In today's video we are going to read Socio-Philosophical Perspective of Education and the Unit 3. तो शिक्षा के सामाजिक और दार्शनिक आधार जो हमारा सब्जेक्ट है, इससे अभी पहले ही यूनिट टू डल चुकी है और ये है यूनिट थ्री। इसके बाद जल्दी ही यूनिट फोर और फाइव आएगी और फिर ये पूरा जो सब्जेक्ट है यहाँ पर ख़त्म मैं करवा दूंगी और अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस, ठीक है। तो चलिए यूनिट थ्री को स्टार्ट करते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि अब जो वीडियोज़ हैं वो रेगुलर आएँ और जल्दी से जल्दी जो सेकंड ईयर का कोर्स है वो हम ख़त्म करें, क्योंकि अगले मंथ में आपके ctet के पेपर भी हैं और वहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर d.el.ed और दोनों पढ़ के जाना है, उसके बाद जो है आप पेपर को क्लियर कर पाएंगे। तो यूनिट थ्री का नाम है संस्कृति व मूल्य पर शिक्षा, कल्चर एंड वैल्यू education. तो अबाउट जो ये हमारा यूनिट होगा वो कल्चर के बारे में और वैल्यूज क्या होते हैं, उन, उस, वो education हम बच्चों को कैसे दें, वैल्यूज कैसे डेवलप करें, इन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे। तो पहला टॉपिक ही है हमारा व्हाट इज कल्चर, संस्कृति क्या है, इसका कॉन्सेप्ट और जो सांस्कृतिक विभिन्नताएं हैं वो और इसका शिक्षा पर क्या प्रभाव है, ये चीज़ें हम देखेंगे। तो यदि हम संस्कृति के कॉन्सेप्ट की बात करें तो ये अंग्रेजी शब्द कल्चर से बना हुआ है और ये लैटिन भाषा के, ये जो कल्चर है ये लैटिन भाषा के शब्द कल्च्यूरा से बना है, जिसका अर्थ है पोषण करना या फिर उपजाना, कल्टीवेट करना, किसी चीज को आगे बढ़ाना। यदि हम हिंदी में बात करें तो ये जो संस्कृति, संस्कृत संस्कृति जो है वो संस्कृत शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है परिष्कृत करना या फिर ऐसा तत्व जो मानव का परिष्कार कर सके, उसको श्रेष्ठ बना सके। चलिए आगे देखते हैं। एक अन्य अर्थ अगर हम देखें तो ये जो है संस्कार शब्द से व्युत्पन्न है या फिर उत्पन्न हुआ हुआ है, या फिर संस्कार का जो अर्थ होता है वो होता है शुद्धि की क्रिया, यानी संस्कार यानी संस्कृति जिससे आपके मन की शुद्धि हो, वो इंसान शुद्ध हो अगर उसके अंदर संस्कृति हो तो, ठीक है, संस्कार हो तो। तो संस्कृति का जो अर्थ है उन सबसे होता है जिसे मानव अपने सामाजिक जीवन में सीखता है या समाज से पाता है। तो समाज में जो मूल्य होते हैं या आदर्श होते हैं उन्हें सीखना, मानना, फिर उसको अपनी लाइफ में लेकर आना, ये सारी ही चीजें होती हैं संस्कृति। इसकी परिभाषा देख लेते हैं। ओटावे कहते हैं कि किसी भी समाज की संस्कृति से अर्थ उस समाज की संपूर्ण जीवन पद्धति से होता है, कि वो समाज का जो जीवन। आगे हम देखेंगे सांस्कृतिक विभिन्नताएं। तो हमारा जो देश भारत है, ऑफ कोर्स हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर एक तरह की संस्कृति तो है नहीं, अनेकों संस्कृतियां यहाँ पर विद्यमान हैं। तो ये जो संस्कृतियां हैं इनके आधार क्या हैं, किस बेसिस पर ये अलग है। तो बहुत ही इजी सा टॉपिक है, आप स्वयं भी इसका आंसर दे सकते हैं। धर्म के आधार पर, जाति, संप्रदाय, भाषाएं, वेशभूषा, मजहब और भी चीजें हो सकती हैं जिसके बेसिस पर यहाँ पर सांस्कृतिक विभिन्नताएं पाई जाती हैं। ज्योग्राफिकल फैक्टर भी आ सकता है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन जो हमें एक बात याद रखनी है वो ये है कि विविधता के बावजूद एकता की भावना का निर्माण हमें करना है। तो जब भी हम एजुकेशन में, ctet में, आपके d.el.ed में हम आंसर बनाते हैं तो वहां पर ये जो संस्कृति विभिन्नताएं हैं इसको हमें प्रमोट करना है, ना कि डीमोटिवेट, ठीक है, आगे बढ़ाना है, हम इसको एक अवसर की तरह लेते हैं। अब इसका शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये जो कल्चर है, संस्कृति है, इसका शिक्षा पर प्रभाव क्या पड़ेगा? इसमें पहला तो शिक्षा के उद्देश्यों पर प्रभाव पड़ेगा कि शिक्षा के उद्देश्य क्या रखेंगे हम अब, उसमें नैतिकता, विश्वास आदि आदर्श वगैरह लेके आएंगे। पाठ्यक्रम पर प्रभाव पड़ेगा, ऑफ कोर्स जो पाठ्यक्रम डिसाइड होगा वहां पर ये ध्यान दिया जाएगा कि भारतीय संस्कृति की झलक भी वहां पर बच्चे सीखें या जानें। शिक्षण विधियां ऐसी प्रयोग की जाएं जिससे जो एक क्लास होती है उसमें बहुत सारी संस्कृति के बच्चे होते हैं वो सभी चीजों को लर्न कर सकें। अनुशासन पर प्रभाव पड़ता है क्योंकि संस्कृति जो सिखाती है कि अनुशासनबद्ध रहना चाहिए। विद्यालय व शिक्षक पर भी इससे प्रभाव पड़ेगा कि संस्कृति में उनके उनके खुद के आदर्श और वैल्यूज आ जाएंगी, जिससे बच्चों पर भी डेफिनेटली डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है मिश्रित संस्कृति, या फिर हम इसे कॉम्पोजिट कल्चर इंग्लिश में कहते हैं। ये क्या है, इसका महत्व क्या है, देख लेते हैं। तो विभिन्न संस्कृतियों का मिश्रण ही क्या है, मिश्रित संस्कृति है। उदाहरण आप भारतीय समाज ले लीजिए, बिल्कुल जब हम एक मतलब एक जना ही बहुत सारी संस्कृति को मानने लगे या फिर प्रमोट करता है तो मिश्रित संस्कृति हो जाती है। हमारी संस्कृति के अंदर अन्य संस्कृतियों का प्रभाव आ जाता है, जैसे कोई हिंदू है बट वो मतलब वो उर्दू भी सीख रहा है या फिर ईद भी मना रहा है, तो दोनों को मिक्स कर दिया ना उसने। उदाहरण मैंने यहाँ पे दिया हुआ, आप अच्छे से समझेंगे कि एक घर है जहां पर इडली भी बनता है, डोसा, समोसा, नूडल्स, रोटी, दाल, साग, तो विभिन्न तरीके के व्यंजन का उपयोग हो रहा है। अब ये सभी व्यंजन आप देखेंगे कि विभिन्न संस्कृतियों के हैं। इडली आप देखेंगे तो साउथ हमारा चला जाता है, साउथ इंडिया का डिश है। फिर डोसा भी उधर ही का है, समोसा नॉर्थ इंडियन है, नूडल्स तो बाहर से ही आया हुआ है, रोटी, दाल, साग, साग पंजाब का। तो विभिन्न संस्कृतियां जो है अब मिश मिक्स हो गई हैं, तो ये होती है मिश्रित संस्कृति। इसका महत्व क्या है मिश्रित संस्कृति का, ये देख लेते हैं। अगर मिश्रित संस्कृति में बच्चा पनपता है या जीता है तो वो नई संस्कृतियों को जानता है कि उसकी संस्कृति के अलावा भी अन्य कल्चर है जिसे वो समझता है, अच्छी बातें अपनाता है। अब जब वो नई संस्कृति देखेगा तो उसमें कोई अच्छी बातें उसको लगेंगी, वो उसे अपना लेगा या सीखेगा। वो सुसंस्कृत होता है, उसके अंदर संस्कृति और उसकी वैल्यूज आती हैं। विभिन्न संस्कृतियों का सम्मान करना सीखता है।
विविधता को अवसर के रूप में प्रयोग करता है, एकता की भावना का विकास होता है, इच्छा अनुसार वो कार्य कर सकता है और विस्तृत ज्ञान और जानकारी उसको ऑफ कोर्स मिलती है क्योंकि दायरा जो है वो बढ़ जाता है। ये उसी तरीके से जैसे लैंग्वेज के अलावा हम और लैंग्वेज सीखते हैं तो हमारे लिए और भी ज़्यादा ज्ञान का विस्तृत हो जाना संभव है। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा उसी से मिलता जुलता है जिसे हम कहते हैं बहुसंस्कृतिवाद, मल्टीकल्चरलिज्म। ठीक है, तो ये जो मल्टीकल्चरलिज्म है ये मिश्रित संस्कृति से कैसे अलग है? अभी तक हमने पढ़ा मिश्रित संस्कृति यानी मिक्स कर देना, लेकिन बहुसंस्कृतिवाद का मतलब है उस मिक्स संस्कृति को अपना लेना या अडॉप्ट कर लेना। तो बहुजातीय संस्कृति की स्वीकृति देना या बढ़ावा देना। अगर हम बढ़ावा देते हैं मिश्रित संस्कृति को, बहुत सारी संस्कृतियों को अपना रहे हैं, that mean हम बहुसंस्कृतिवाद हैं। सांस्कृतिक विविधता का यहाँ पर समर्थन होता है, ठीक है, पॉजिटिव में लेते हैं। शिक्षा में या फिर एजुकेशन में इसके क्या इम्प्लीकेशन है कि ये वास्तविक अस्तित्व का संरक्षण करता है। हर किसी का अपना अस्तित्व होता है, हर हर कोई अपनी संस्कृति से बिलोंग करता है, वो उसको संरक्षण देगा। अभिव्यक्ति के उपयुक्त तो अभिव्यक्ति में उपयुक्त है, मतलब किसी की संस्कृति अगर किसी अलग डिफरेंट है तो वो उसी में ज़्यादा वो होता है ना, मतलब उपयुक्त होता है वो अभिव्यक्ति करने में। जैसे किसी की भाषा मातृभाषा अलग है तो वो अपनी मातृभाषा में किसी चीज को अच्छे से समझा पाएगा बजाय किसी और लैंग्वेज जो उसे नहीं आती। आत्मविश्वास में वृद्धि आती है जब हम अपनी संस्कृति के साथ पेश होते हैं। अन्य संस्कृति का समान आदर हम सीखते हैं, नैतिक मूल्यों का विकास तो होता ही है। तो ये इसमें आप मिश्रित संस्कृति के महत्व भी यहाँ पर पॉइंट्स डाल सकते हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है मूल्य यानी वैल्यूज। इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ये कितने प्रकार का है। तो आपके सिलेबस में दो प्रकार दिए हुए हैं, नैतिक और सामाजिक, तो हम भी यही पढ़ेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि मूल्य है क्या। एक प्रकार का ये मानक होता है, यानी मान लेना, मान लिया गया हो जिसको। किसी भी वस्तु या विचार को अपनाने का जो मानक है वो होती है हमारी वैल्यू। वस्तुतः मूल्य वे मानक या नैतिक व्यवहार की आचार संहिता होती है जो संस्कृति से निकले और संरक्षित हो। संस्कृत से ही निकलते हैं मूल्य और इसे स्वीकृति दी जाए, माना जाए, ये आचार संहिता हो तो हम कहेंगे कि ये मूल्य है। मानव इसको आधार बनाकर अपनी जीवन शैली का निर्माण करता है और जीवन के आदर्शों को प्राप्त करने का प्रयास करता है। तो मूल्य की डेफिनेशन देख लेते हैं। जॉन जे काने कहते हैं कि मूल्य वे आदर्श, विश्वास या मानक हैं जिन्हें समाज के अधिकांश सदस्य ग्रहण किए होते हैं। तो छोटी सी डेफिनेशन है, आप लर्न कर ले।
दो प्रकार के हमारे मूल्य होते हैं, होता है सामाजिक, एक होता है नैतिक। तो जो सामाजिक मूल्य है वो संपूर्ण समाज से संबंधित है और जो नैतिक मूल्य होता है वो व्यक्तिगत रूप से संबंधित होता है। सामाजिक मूल्यों के अंदर क्या क्या आएंगे? अनुशासन, अनुरूपता, परोपकारी होना चाहिए हमें, संवेदना होनी चाहिए हमारे अंदर, सहनशीलता, समायोजन, न्याय और पंचशील हो हम, यानी ये पांच तत्व स्वच्छ, सत्यता, सहयोग, समानता, परिश्रम हमारे अंदर हो। तो ये सारे मूल्य होंगे तो किसी भी समाज का विकास ऑफ कोर्स होगा ही। ये मूल्य किसी व्यक्ति में भी हो सकते हैं, लेकिन फिर भी व्यक्तिगत जो मूल्य हैं उसके कुछ एग्जाम्पल है यहाँ पे। ईमानदारी, व्यक्ति ईमानदार हो, नैतिक स्थिरता, सत्यनिष्ठा, सच्चरित्र हो, अहिंसावादी हो, समाज सेवा हो और अच्छा आचरण और विनम्रता जैसे गुण उसके अंदर होने चाहिए। तो ये दोनों प्रकार आप जरूर पढ़ लें क्योंकि आपके सिलेबस में लिखा हुआ है। आगे देखेंगे अगला जो टॉपिक है मूल्य शिक्षा के स्रोत, सोर्स ऑफ वैल्यू education. अब ये वैल्यू education आएगी कहाँ से, कैसे सीखेगा बच्चा? रिलीजन यानी धर्म, सबसे पहले उसका धर्म जो है, धर्म के अंदर भी वैल्यूज होती हैं। अब कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव, ये तो डिपेंड करता है कि पॉजिटिव वो कैसे लिया जाए, ठीक है। सामाजिक रीति और रिवाज, समाज में जो भी रीति रिवाज हैं वहां से वैल्यूज मिलती हैं। दर्शन, फिलॉसफी अगर बच्चा पढ़े या जानता है या उसका इंटरेस्ट है उन चीजों में तो फिर वो मूल्यों को सीखेगा। साहित्य, लिटरेचर से नैतिकताएं और इन चीजों का जो होता है विकास होता है। साइंस से भी मूल्यों का विकास होता है। तो ये सारे सिर्फ टॉपिक्स हैं, पॉइंट्स हैं, आप इनको एग्जाम में इलेबोरेट करके जरूर लिखें। अगला है हमारा सहशैक्षिक क्रियाओं व सामुदायिक सेवा के द्वारा मूल्यों का विकास। को करिकुलर एक्टिविटीज कौन सी है जो हम करा सकते हैं और उससे मूल्यों का विकास हो। कहानी, किसी कहानी के माध्यम से हम मोरल education दे सकते हैं। कविता के माध्यम से हम वाद विवाद प्रतियोगिता करा सकते हैं। खेल के मैदान में हम अनुशासन जैसे जो मूल्य हैं वो विकास कर सकते हैं बच्चों में। मार्चिंग, रैली समाज में, कम्युनिटी में जो हम करते हैं वो, और भी अन्य कई तरीके के हो सकते हैं। तो पेपर में अगर क्वेश्चन आता है तो इन्हीं इन्हीं एग्जाम्पल्स को आप एक्सप्लेन करेंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है नैतिक व सामाजिक मूल्यों के विकास में शिक्षक की भूमिका, टीचर का रोल क्या है। पहला तो है मूल्य प्रदत्त दृष्टिकोण की, जो टीचर है उसका मूल्य प्रवृत्त दृष्टिकोण होना चाहिए, तभी वो बच्चों को भी मूल्य सिखा पाएगा। पाठ्य सहायक क्रियाओं का संगठन करना चाहिए, ठीक है, सिर्फ ये नहीं पाठ पढ़ा दिया, इससे रिलेटेड चीजें भी होनी चाहिए। प्रभावशाली शिक्षण विधियां अपनाई गई हों, मूल्य पर शिक्षा अभ्यास किया जाए और स्वयं एक आदर्श व्यक्तित्व अभ्यास यदि टीचर के अंदर है तो ही बच्चे के अंदर भी मूल्य अभ्यास होगा।
नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है लास्ट, शांति के लिए शिक्षा या फिर शांति शिक्षा, और इस ये क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है और मार्गदर्शन इसके सिद्धांत क्या है। तो शांति शिक्षा क्या है, नाम से ही पता चल रहा है कि शांति शिक्षा वह शिक्षा है जो अशोषित हो, अहिंसक हो तथा न्यायप्रिय समाज का निर्माण करती हो। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाली लाइन। डॉक्टर मर्सी अब्राहम कहते हैं कि शांति शिक्षा शांति प्रिय लोगों के लिए शिक्षा है जो इस धरती पर शांति कायम रखने के योग्य होंगे। यह विशेषतः भावात्मक शिक्षा है या धार्मिक शिक्षा है, साथ ही साथ ये स्वयं में भी एक शिक्षा है। तो शांत होना स्वयं ही एक शिक्षा है, ऐसा हमारे ये अब्राहम जी कहते हैं। आगे देखते हैं इसके सिद्धांत, मार्गदर्शन इस सिद्धांत क्या है, किन बेसिस पे ये काम करता है। तो सबसे पहला तो क्या है, नैतिक मूल्य का विकास। शांति होगी यदि नैतिक मूल्य का विकास होता है। उदार मस्तिष्क हो, ओपन माइंडेड होंगे तो हमें शांति आएगी, या फिर हम मारकाट से दूर रहेंगे, नए विचारों को अपने माइंड में आने देंगे। सह अस्तित्व को एग्जिस्टेंस होना चाहिए, मिलकर रहने वाली जो भावना होती है। आध्यात्मिक मूल्य का विकास होता है तो भी शांति आती है। व्यक्ति में आप देखेंगे बड़े बुजुर्ग हो जाते हैं तो फिर काफी आध्यात्मिक हो जाते हैं और शांति हो जा, शांति प्रिय भी हो जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना की बात हो हर किसी देश में, इससे आतंकवाद जैसे घातक जो समस्याएं हैं उनसे बचा जा सकता है। सकारात्मक दृष्टिकोण अगर हम रखते हैं तो भी हम हाइपर नहीं होते और शांति बनाए रखते हैं। जागरूकता होनी चाहिए किसी भी चीज को लेकर, ये नहीं हम डिबेट करने बैठ जाएं, हमें पता ही नहीं है और फिर हम गलत चीज के लिए डिबेट किए जा रहे हो, तो जागरूक होना जरूरी है। हम न्याय संगत हों, हम यानी जो बच्चे हैं उन्हें हम न्याय संगत बनाएं, और यदि वो न्याय संगत होते हैं तो शांति भी बनी रहती है। तो ये आपका Unit 3 था। इतना मुश्किल नहीं है, यूनिट इजी है, लेकिन पॉइंट्स पता होने चाहिए और एक बार क्लियर होना चाहिए, उसके बाद तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। तो आई होप ये वीडियो आपको क्लियर कर देगा। जो Unit 3 है आपका, जल्द ही मैं Unit 4 लेकर।